दोस्तों भारत में ऐसा कोई नहीं होगा जिसने अपनी पूरी लाइफ में एक बार भी क्रिकेट ना खेला हो। तो दोस्तों आपने कभी ये सोचा है कि क्रिकेट में सिर्फ 3 ही स्टंप्स क्यों होते हैं? मतलब 4 या 5 भी तो हो सकते थे ना, पर सिर्फ 3 ही क्यों? तो सबसे पहली बात, जब क्रिकेट का शुरुआत हुआ था तब स्टंप्स होना चाहिए ऐसा कुछ नहीं था। तब उस टाइम पे लोग स्टंप्स की जगह पे स्टूल्स का यूज करते थे और वो स्टूल्स 4 पैरों का भी होता था और कभी कभी 3 पैरों का भी मिल जाता था। मतलब जो मिल जाए बस उसी का यूज कर लो, ऐसा वाला सिलसिला चल रहा था। क्योंकि क्रिकेट तभी लोकल स्पोर्ट्स था, मतलब सिर्फ इंग्लैंड में ही खेला जाता था। तो जब क्रिकेट धीरे धीरे पॉपुलर होने लगा तब ये डिसाइड किया गया कि स्टूल की जगह पे कुछ और यूज करना पड़ेगा। तो इसके बाद आया 2 स्टंप्स वाला सिस्टम, मतलब सिर्फ लेग स्टंप होता था और ऑफ स्टंप होता था और उसके ऊपर बड़ी सी डंडी होती थी जिसको आप बेल बोलते हो। तो फिर बाद में 2 स्टंप्स वाले सिस्टम में प्रॉब्लम ये आया कि कभी कभी बॉलिंग की स्पीड इतनी ज्यादा होती थी कि कोई बता नहीं पाता था कि बॉल दोनों स्टंप्स के बीच से गया है या नहीं। तो इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम भी होता था अंपायर और सारे प्लेयर्स को, क्योंकि पता नहीं चल पाता था कि प्लेयर सच में out है या नहीं। तो 1775 में लंपी स्टीवेंस ने जॉन स्मॉल को 3 ऐसी डिलीवरीज डाली जो दोनों स्टंप्स के बीच से गई, पर ना तो बेल गिरा और ना ही दोनों स्टंप्स गिरे। तो इस इंसिडेंट के बाद ये तीसरा स्टंप बीच में ऐड किया गया जिसको हम मिडिल स्टंप के नाम से जानते हैं। तो अब आप ये बोलोगे कि सिर्फ 3 ही स्टंप्स फिर भी क्यों? तो भैया जब 3 स्टंप से काम हो जा रहा है तो चौथा या पांचवा क्यों चाहिए? तो ये कहानी है जिसकी वजह से क्रिकेट में 3 स्टंप्स होते हैं। तो ऐसे यूनिक और अमेजिंग फैक्ट्स डेली पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।